So N T A launch pilot project, तो क्या है पायलट प्रोजेक्ट, कैसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, पूरा इन्फॉर्मेशन आपको इसमें बताया जाएगा, तो अंत तक देखते रहिए। लेकिन उससे पहले हम आपके लेके आए हैं पेपर वन के लिए इंडिया का सबसे बेस्ट ऑनलाइन TEST SERIES, जिसमें आपको मिलेंगे 8000 से ज़्यादा एमसीक्यूज़, वो भी विद डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ, जिसमें आपको मिलेगा 2004 से लेकर 2020 तक सभी शिफ्ट के पेपर पूरे आपको सॉल्व मिलेंगे और साथ में आपको मिलेगा इसमें यूनिट वाइज क्वेश्चन, जिसके ज़रिए आप एग्ज़ाम का डेमो देख सकते हैं। आपको ऐसा लगेगा कि जैसे आप एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो आपकी जो तैयारी है वो सबसे बेस्ट हो जाएगी। इसकी कॉस्ट है ओनली 199 रुपीज़। 200 सीट्स अवेलेबल हैं, तो आप इसे जल्दी से ज्वाइन करिए, अपनी तैयारी को बेस्ट बनाइए। तो इसके लिए आपको लिंक हमारी मोबाइल ऐप का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, मोबाइल ऐप को डाउनलोड करिए और कोर्स का लिंक भी आपको वहाँ पे मिल जाएगा। सो देखिए, एनटीए की तरफ से 11 अक्टूबर 2021 को नोटिस आया था, पब्लिक नोटिस, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा जारी किया गया था, एनटीए के द्वारा। ये था पायलट लॉन्च, ठीक है। सबसे पहले आपको मैं बता दूं ये पायलट लॉन्च है क्या, ठीक है। देखिए, जब भी किसी प्रोजेक्ट को लॉन्च करना होता है, जैसे बहुत बड़े प्रोजेक्ट को लॉन्च करना होता है, उसका पहले एज ए डेमो टेस्ट किया जाता है, तो उसे बोलते हैं पायलट, ठीक है। बड़े प्रोजेक्ट का एक छोटा सा डेमो होता है पायलट। तो पायलट लॉन्च किया गया आप सभी के लिए, आपसे एक टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है, आपसे एक नेशनल एप्टीट्यूड टेस्ट लिया जाएगा, जिसके ज़रिए आपके अंदर के स्किल्स जो हैं वो देखे जाएंगे। अब देखिए एनटीए का कहना क्या है, अब देखिए ये क्यों ज़रूरी है। आप इसे फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, इसका पेपर फ्री दे सकते हैं, टेस्ट फ्री दे सकते हैं। अब ये क्यों ज़रूरी है, देखिए आप इसको हम पढ़ते हैं। NTA firmly believes that the right candidates joining best institution will give India her demographic dividend, ठीक है। यानी कि देखिए इनका मानना है कि पायलट लॉन्च के द्वारा जो राइट कैंडिडेट्स हैं, यानी कि वो कैंडिडेट्स जो राइट हैं, जो बिल्कुल सटीक हैं, सही हैं, वो बेस्ट इंस्टीट्यूशन ज्वाइन करिए कि ताकि आगे जाके इन फ्यूचर वो देश की तरक्की में सहयोग कर सकें, हेल्प कर सकें, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लिखा है ये important line, in in envisages that besides acquired knowledge and skill it should include skill for future that would be expected in them say after 5 year. यानी कि देखिए इसका मेन लाइन का मतलब क्या है, यहाँ पे इनका मतलब है अभी तक देखिए आपकी जो नॉलेज है, जो आपकी स्किल है वो काम में आती है, लेकिन आफ्टर 5 ईयर, 5 साल के बाद अब देखिए हमारा क्या है इंडिया, हमारा जो इंडिया है, जो ज़माना है आज का, बहुत ज़्यादा एडवांस हो चुका है। अभी तक देखिए जो आपकी नॉलेज है, जो आपकी स्किल है, उसको इन फ्यूचर एक्सपेक्टेड हो सकता है कि 5 साल के बाद आपको और चीज़ों की ज़रूरत पड़े, तो उसको ध्यान में रखते हुए पहले ही आपको पायलट प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग आपसे टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है, कि ताकि आप आगे जाके ये आपके काम आ जाए। अभी आपके देखिए नॉलेज है, स्किल है, वो आपके काम आएगी, लेकिन 5 साल के बाद जो इन फ्यूचर काम में आएगा वो क्या काम आएगा, आपका टेक्निकल स्किल, आपकी क्रिएटिविटी, आपकी इमोशनल इंटेलिजेंस जिसे EQ कहते हैं, analytic thinking, grow mindset, decision making, interpersonal communication, adaptability have been identified as a skill for future. यानी कि देखिए फ्यूचर के लिए आपके लिए ये सारी चीज़ें काम आने वाली हैं, जिसका आपका अभी से टेस्ट लिया जाएगा कि किस स्टूडेंट में या किस कैंडिडेट्स में कौन से स्किल्स हैं, टेक्निकल स्किल्स हैं, क्या क्रिएटिविटी है, एनालिटिक थिंकिंग क्या है, इमोशनल इंटेलिजेंस क्या है, कम्युनिकेशन कैसा है, डिसीजन मेकिंग कैसी है। ये सब कुछ आपसे अभी टेस्ट लिया जाएगा कि ताकि अगर आपको नॉलेज और स्किल के अकॉर्डिंग अगर आपको उसके अलावा पाँच साल के बाद ज़रूरत पड़े इन चीज़ों की तो आप उसके लिए तैयार रहें। तो इसके लिए देखिए nta ने प्लानिंग की है कि आपका एक टेस्ट लिया जाएगा जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो देखिए यहाँ पे इसका टेस्ट कब होगा, ठीक है, पहले हम बात करते हैं। देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशन आप कब भर सकते हैं, देखिए 11 से 18 अक्टूबर के बीच में, ठीक है, तो आपको ये मैनुअली भरना होगा। सो एग्ज़ाम फ़ी क्या है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसका लेवल क्या है, लेवल मतलब कि देखिए इसके चार लेवल हैं अलग अलग एज ग्रुप के। पहला लेवल है तेरह से पंद्रह साल की उम्र में और दूसरा लेवल है सोलह से अठारह साल की उम्र में। सो ये दो लेवल के टेस्ट होंगे ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर, ठीक है, यानी कि तेईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस सैटरडे। और उसके बाद देखिए लेवल थ्री और लेवल फोर जिसमें उन्नीस से इक्कीस साल जिनकी ninety to twenty one years and twenty two to twenty five year इनकी बाईस से पच्चीस साल की जो एज के हैं उनका टेस्ट होगा चौबीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस यानी कि twenty fourth October two thousand twenty one Sunday को। पहले होगा किनका, तेईस अक्टूबर को जो तेरह से अठारह साल के हैं, जो उन्नीस से पच्चीस साल के बीच में है उनका होगा चौबीस अक्टूबर को। इसकी जो ड्यूरेशन है, देखिए ड्यूरेशन कितनी है, दो घंटे की एक सौ बीस मिनट की। आपका टाइमिंग है ग्यारह से एक बजे और चार से छः बजे के बीच में। सो ये क्या है, आप देखिए कैसे दे सकते हैं। देखिए आप इसे दे सकते हैं इंटरनेट बेस से, आप इसे मोबाइल फ़ोन से, लैपटॉप से दे सकते हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है, देखिए यहाँ पे टाइमिंग तो लिखी है, लेकिन मान लीजिए आप उस टाइम के अकॉर्डिंग नहीं है अवेलेबल, तो आप उसे जब मर्जी दे सकते हैं। यहाँ पे साफ साफ लिखा है candidate can choose the timing of exam according to their availability. आप जब भी अवेलेबल हो आप तब भी एग्ज़ाम को दे सकते हैं, ठीक है। तो इसका जो एग्ज़ाम है वो कैसे होगा, वो होगा ऑनलाइन में मोड, ठीक है। तो आपको जो अप्लाई करना है वो ऑनलाइन मोड में अप्लाई करना है, ठीक है। उसके अलावा जो है कुछ भी एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। ज़्यादा जानकारी आपको यहाँ पे इस वेबसाइट पे जाना है, उस नंबर पे कॉन्टैक्ट या कॉन्टैक्ट करना है, आपको पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। सो अगर आप भी देखिए इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है और फ्री का टेस्ट है। आपको एक सर्टिफिकेट मिल जाएगा जो आपके हमेशा काम आएगा। आप बेस्ट इंस्टीट्यूशन को ज्वाइन कर सकते हैं।
सो, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। साथ में बेल आइकन प्रेस जरूर करिए और ऑल नोटिफिकेशन के ऊपर क्लिक करिए। जैसे करेंगे आपको डेली अपडेट्स मिलते रहेंगे जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।